वेलकम फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बिलिंग इन डिटेल्स देखेंगे किसी भी टेपर पर क्लिक करने से मेन्यू बटन खोलेगा जिसमें bottom right side आपको menu बटन दिखेगा उस पर click करने से आपको menu का composite version दिखेगा जब menu items बहुत ज़्यादा हो जाती है उस समय ये section बहुत काम आता है किसी भी category को select करने से हम उस category में पहुँच जाएंगे item add करने पर bottom में एक yellow belt display होगा उस yellow belt में चार option हैं फ़र्स्ट option kitchen instruction के लिए है जैसे कि कम spicy, कम नमक, etc उस पर click करने से हमारा instruction box खुलेगा जिसमें हम instruction tag कर सकते हैं यह instruction हमारे के ओटी kitchen order slip में save हो जाएगा second option हमारा order details को देखने के लिए है जिसे कि customer का order उसकी quantity देख सकते हैं third option के ओटी slip के लिए है kitchen order ticket slip में हमारा instruction add हो जाएगा जो हम kitchen में order तियार करते समय दे सकते हैं चौथा बटन tick mark यानि की right के निशान का है जिस पर click करने से order उस table में save हो जाएगा थैंक यू